दोस्तों, गौतम अडानी मामले में आखिरकार America का white house क्या बोला? क्या Trump के आने के बाद गौतम अडानी के जरिए प्रधानमंत्री modi को निशाने पर लेने की कोशिश कर रहा है America? यह अजीब से सवाल सोशल मीडिया में तैरने लगे तब जब डीप स्टेट नाम का यह हैशटैग देखिए किस तरह से वायरल होने लगा। एक लाख से ऊपर लोग इस पर अब तक कमेंट कर चुके हैं। ये केवल सोशल मीडिया एक्स की मैं जो आपको जानकारी दे रही हूँ, इंस्टाग्राम और फेसबुक की तो कोई गिनती नहीं है। आप कहेंगे कुमकुम ये डीप स्टेट कहाँ से आ गया और डीप स्टेट है क्या चीज़? वैसे ये तो अंधभक्ति बता सकते हैं, लेकिन अंधभक्तों का जिक्र हो ही रहा है दोस्तों, तो मुझे बड़ा तरस आता है इन लोगों को देखकर। मतलब अपनी बुद्धि, अपनी चेतना साइड में रखकर एक आदमी को डिफेंड करने के लिए ये लोग किस हद तक चले गए कि अब सोशल मीडिया में I stand with Adani का हैशटैग चल रहा है। बताइए दोस्तों। और तो और दोस्तों, इस पूरे मसले पर white house ने क्या कहा है सब कुछ मैं आपको तफसील से बताऊंगी, लेकिन ये तो आप जानते ही हैं दोस्तों कि Trump के आने के बाद किस तरह से हमारे देश में जश्न मना था भारत की मीडिया ने, और एक खास तरह का वर्ग है जिसे हम modi समर्थित वर्ग कहते हैं, उसने बाकायदा इसके लिए बहुत प्रार्थनाएं भी की थी और बहुत खुशियां भी मनाई थी कि Trump ही हैं जो पूरी दुनिया में वॉर रुकवा सकते हैं, Trump ही हैं जो बांग्लादेश में अल्पसंख्यक हिंदुओं पर अत्याचार रुकवा सकते हैं। उसका एक रीजन भी था क्योंकि Trump इकलौते ऐसे बड़े नेता थे America के जिन्होंने खुलकर इस पर बात की थी, बयान दिया था, तो ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट माना गया था और मिला भी था दोस्तों Trump को। भारतीय मूल के जो अमेरिकी हैं उनको बड़े स्तर पर उन्होंने Trump को वोट दिया है। लेकिन देखिए ना, वो अंधभक्त जो Trump की वापसी पर जबरदस्त तरीके से जश्न मना रहे थे, आज Trump के America को आंखें दिखा रहे हैं ये कहते हुए कि ये जो America की अदालत ने गौतम अडानी के खिलाफ इतना बड़ा फैसला सुनाया है, वारंट इशू कर दिया है, दरअसल ये इसलिए हो रहा है क्योंकि America भारत से जलता है, America भारत से डरता है, America भारत के विस्तार से, उसकी जी डी पी से, उसके डिफेंस सेक्टर में बढ़ते प्रभाव की वजह से ये सब कुछ कर रहा है। दोस्तों, ये सब कुछ मैं आपको तफसील से बताऊंगी, लेकिन पहले जानिए white house ने इस पूरे के पूरे मामले में क्या कहा है, क्योंकि कल से America और भारत दोनों जगह सोशल मीडिया में और वहां की मीडिया में ये मामला छाया हुआ है। कल अमेरिकी एक दो न्यूज चैनल्स को मैं देख रही थी, वो तो गौतम अडानी को पावर हाउस ऑफ इंडिया कह रहे थे, मतलब एक ऐसा उद्योगपति जिसके हाथ में अतः पावर है, पावर हाउस है जो। अब इस पूरे मामले में white house की तरफ से औपचारिक बयान आया। white house मतलब अमेरिकी सरकार द्वारा। दोस्तों, इस खबर में साफ तौर पर लिखा है कि white house की प्रेस सचिव कैरिन जीन पियरे ने कहा है कि इस मामले पर हमारी नजर है। इन आरोपों को लेकर America की Securities and Exchange Commission S E C और न्याय विभाग डी ओ जे की जरूरी जानकारी दे पाएंगे। भारत और America के संबंधों पर पड़ने वाले असर पर बात करूंगी।
उन्होंने कहा कि भारत और America के संबंध बेहद मजबूत नींव पर टिके हैं। ये दोनों देशों के लोगों के बीच के संबंध और हमारी द्विपक्षीय सहयोग से जुड़ा हुआ है। हम मानते हैं और पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि हम इस मुद्दे को भी समाधान की दिशा में ले जाएंगे, जैसा कि हमने अन्य मामलों में किया है। तो America देखिए इशारों इशारों में बहुत कुछ बोल रहा है। वो कह रहा है कि हम इस मुद्दे को समाधान के रास्ते पे ले जाएंगे, लेकिन America यहाँ ये भी बोल रहा है कि भारत और America के रिश्ते बहुत मजबूत नींव पर टिके हुए हैं। और बात भी ठीक है दोस्तों, गौतम अडानी कोई भारत सरकार थोड़ी ही है, ना ही गौतम अडानी भारत की अर्थव्यवस्था को रिप्रेजेंट करते हैं। गौतम अडानी भारत के एक उद्योगपति हैं। ऐसे उद्योगपति तो इससे पहले भी बहुत हुए, अभी मौजूदा दौर में भी बहुत है, और जाहिर सी बात है जो भारत की मार्केट साइज है इसके आगे भी बहुत होंगे। लेकिन गौतम अडानी पर अगर विदेश की, America की कोई अदालत वारंट इशू कर देती है तो इस पर America और भारत के संबंध क्यों खराब होंगे? लेकिन अंधभक्तों का हाजमा जरूर खराब हो गया है। हालत ये हो गई है दोस्तों कि डीप स्टेट नाम का एक हैशटैग और डीप स्टेट नाम का एक नया टर्म कल से सोशल मीडिया में खूब चर्चा का विषय बना हुआ है। अर्नब गोस्वामी ने प्राइम टाइम में इस पे शो भी कर दिया। ये देखिए, एक यूजर हैं हार्दिक, जो लिखते हैं कि I stand with Adani, मतलब मैं अडानी को सपोर्ट करता हूं। आगे लिखते हैं कि अडानी ना केवल भारत की ग्रोथ में योगदान दे रहे हैं, बल्कि लेफ्टिस्ट की जो लॉबी है, जो वामपंथियों की लॉबी है और डीप स्टेट है, उन पर भी नकेल कस रहे हैं। आगे ये लिखते हैं कि इंडिया एक पावर हाउस बन गया है वर्ल्ड इकोनॉमी के लिहाज से और गौतम अडानी भारत आपके साथ है। दोस्तों एक और शख्स है नरसिम्हा रेड्डी नाम के, ये लिखते हैं कि भारत में यू एस ज़्यादा इंटरेस्टेड है, भारत की इकोनॉमी में, भारत के मिलियन डॉलर्स में यू एस ज़्यादा इंटरेस्टेड है, जबकि अब तक उसने आठ सौ चौबीस बिलियन डॉलर्स का जो पूरा ऑडिट रिपोर्ट है America के लोगों को America की अब तक नहीं बताई है। तो वो America के लोगों को पूरी जानकारी पर America के बारे में दें, भारत के लोगों को भारत की जानकारी ना दें। मतलब ऐसे बहुत से ट्वीट्स है दोस्तों, बहुत से ट्वीट्स, ये देखिए लाइन लगी हुई है इस तरह के ट्वीट्स की। कहने का इन ट्वीट्स के जरिए मतलब है कि बेसिकली अडानी कुछ गलत नहीं कर सकते, अडानी के जरिए modi को टारगेट किया जा रहा है। और ये डीप स्टेट की बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है, क्योंकि जो सोरोस है वो भारत से बहुत जेलस हो गया है और सोरोस जिसका नाम बार बार संबित पात्रा भी कर ले रहे थे और लगातार बीजेपी वाले लेते हैं, उसके उसकी कॉन्स्पिरेसी की वजह से और यू एस के बड़े ऑफिशियल की कॉन्स्पिरेसी की वजह से ये सब कुछ भारत के साथ हो रहा है। मतलब आप सोचिए, ये अंधभक्त ये सोचते हैं कि America के जो जजेस हैं जिन्होंने ये फैसला सुनाया वो भी इस वामपंथी लॉबी के अंतर्गत आते हैं। मतलब मैं जानना चाहती हूँ कि एक तरफ तो America गौतम अडानी के खिलाफ इतना इतनी बड़ी साजिश रच रहा है, रच रहा नहीं रच रहा है, और एक तरफ ट्रंप जैसे ही America में जीत कर आते हैं। देखिए गौतम अडानी किस तरह का ट्वीट कर रहे हैं। ट्रंप जब चुनाव जीते दोस्तों तो गौतम अडानी ने बकायदा ट्रंप को कंग्रेचुलेशंस की हैं, बधाइयां दी हैं। ये देखिए, congratulation to Donald Trump, Bharat और यूनाइटेड स्टेट्स की जो पार्टनरशिप है वो और गहरी होगी। आगे अडानी लिखते हैं, Adani group is committed its global expertise and invest one billion dollar in U S energy security. मतलब गौतम अडानी इतने खुश हो रहे हैं Trump की वापसी में कि वो कह रहे हैं कि अब मैं दस बिलियन डॉलर यू एस में इन्वेस्ट करने वाला हूं, मतलब उनकी कंपनी इन्वेस्ट करने वाली है, जिससे पंद्रह हजार जॉब्स पैदा होंगी। मतलब America के लोगों को जॉब्स देने के लिए इतने आतुर हैं गौतम अडानी कि सोशल मीडिया में बाकायदा डोनाल्ड Trump को इसकी बधाई दे रहे हैं और ऊपर से फोटोशॉप टाइप की ये फोटो भी शेयर कर रहे हैं जिसमें भारत और America का झंडा लगा हुआ है। तो गौतम अडानी एक तरफ डोनाल्ड Trump को बधाई दे रहे हैं, आतुर है America में जॉब्स प्रोवाइड कराने के लिए, और देखिए अंधभक्त कह रहे हैं कि गौतम अडानी के पीछे पड़े हुए हैं डोनाल्ड Trump और उनकी सरकार और उनका America. क्यों? क्योंकि गौतम अडानी से जलते जलता है America, गौतम अडानी के जरिए modi से जलता है America और modi के जरिए भारत से जलता है America. ये बात सही है दोस्तों कि भारत दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन हम जी डी पी के लिहाज से America से भी बहुत पीछे हैं और वहां तक पहुंचने में भी अभी हमें काफी वक्त लगेगा। दोस्तों इस बीच अजीबोगरीब कॉन्स्पिरेसी सुनकर सुशांत सिंह जो कि कंसल्टिंग एडिटर हैं कारवान इंडिया के, वो बड़ी दिलचस्प बात बोल रहे हैं। वो कहते हैं, चलिए एक पल के लिए इस तर्क को स्वीकार भी कर लेते हैं कि अडानी के ऊपर जो रिश्वत के आरोप लगे हैं वो America की डीप स्टेट ने लगाए हैं modi को एक तरह से दबाव में लेने के लिए। तो फिर modi ने अडानी के साथ अपने मधुर संबंधों को लेकर इतना असुरक्षित भारत को और खुद को क्यों छोड़ दिया है? दोस्तों ये तो अंधभक्तों को बैठकर सोचना चाहिए ना कि ये कैसे हो गया कि भारत के उद्योगपति, केवल भारत के एक उद्योगपति को लेकर America की एक अदालत में फैसला आ गया, उसके घूसखोरी को लेकर America की एक अदालत ने एक टिप्पणी की, इसे लेकर भारत की अर्थव्यवस्था पर इसको हमला बताया जा रहा है। ये कैसे हो गया? आज से पहले तो कभी नहीं हुआ है दोस्तों। भारत के तो ऐसे भी उद्योगपति हैं जो भारत का पैसा लेकर विदेश में मौज काट रहे हैं। दोस्तों मैं तो कहती हूँ हमारे विश्वगुरु लेवल के नेता modi जी को तुरंत फोन मिलाकर डोनाल्ड Trump से तुरंत फोन पर बात करनी चाहिए कि देखिए आपके देश में किस तरह का ये डीप स्टेट का पूरा कॉकस चल रहा है, जो हमारे इतने बड़े उद्योगपति को आपने इस तरह की आपकी अदालत ने इस तरह का फैसला सुना दिया। भाई हमारे modi जी तो फोन पर वॉर रुकवा देते हैं, हमारे modi जी तो विश्वगुरु लेवल के नेता हैं। जो बाइडेन उनके कंधे पर हाथ रखते हैं, कोई नेता उनको हेलो हाय करता है। भाई अंधभक्ति बताते हैं ना कि modi जी से फोन पर बात करे बिना दुनिया का कोई भी नेता कोई बड़ा फैसला नहीं लेता। तो modi जी के रहते हुए और उनके खासम खास मित्र डोनाल्ड Trump के America में राष्ट्रपति ऑफिशियली चुने जाने के बाद कैसे हो सकता है कि भारत के खिलाफ इतनी बड़ी कॉन्स्पिरेसी हो रही है? दोनों चीजें साथ में कैसे हो सकती हैं दोस्तों? या तो डोनाल्ड Trump भारत के अभिन्न दोस्त हो सकते हैं, पक्के मित्र हो सकते हैं जिस जिनकी जीत पर अंधभक्त नाचें, या फिर डोनाल्ड Trump के रहते America में एक पूरा कॉकस बन रहा है भारत की अर्थव्यवस्था के खिलाफ। इसका जवाब तो अंधभक्तों को देना पड़ेगा ना। तभी तो मैंने आपको शुरुआत में कहा, अंधभक्तों को देखकर कई बार तरस आता है कि वो ऐसी ऐसी चीजें डिफेंड करनी पड़ती है उनको, जिनको सुनकर आपका आपके दिमाग की बत्ती जल जाएगी। आपको क्या लगता है दोस्तों, ये सब क्यों हो रहा है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और जितना हो सके चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और thanks और ज्वाइन के ऑप्शन से अगर आप चाहें तो कुछ आर्थिक मदद भी चैनल की जरूर करें।